देखो ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा आसान है, लेकिन क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट को समझना होगा, ठीक है। तो आप लोग ध्यान से देखना, ओके, और पेपर पेन लेके बैठ जाओ, फाइन। देखो आइडिया ये है कि सपोज एक इलेक्ट्रिक फील्ड है, ठीक है, तो इस इलेक्ट्रिक फील्ड पे आपने एक चार्ज रखा, ओके, कुछ भी चार्ज हो, पॉजिटिव नेगेटिव है ना, तो अगर पॉजिटिव चार्ज होंगे तो इसके ऊपर फोर्स लगेंगे इस डायरेक्शन में, यानी इलेक्ट्रिक फील्ड की जो डायरेक्शन है उसी डायरेक्शन में। तो कितना फोर्स लगेंगे उसको निकालने के लिए जो फॉर्मूला है that is F is equal to Q E, ये फॉर्मूला है, फैक्टर है, फैक्टर लगा दो, ठीक है। अगर नेगेटिव चार्ज होंगे तो ऑपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगेंगे, फाइन। तो अभी ध्यान से देखो, इसको देखो, बहुत लोग रट्टा मारते हैं, तो मैं यहाँ पे एक आइडिया दे देता हूँ। तो एक कॉन्सेप्ट है कि अगर पॉजिटिव चार्ज होंगे तो वहाँ से इलेक्ट्रिक फील्ड ऑलवेज क्या है, निकलते हैं, ठीक है। फिर अगर नेगेटिव चार्ज होंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होंगे, नेगेटिव चार्ज होंगे तो electric field will enter to the charge, है कि नहीं। तो यहाँ पे देखो इस डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड है, तो इसका मतलब यहाँ पे कहीं पे पॉजिटिव चार्ज होना होगा, है कि नहीं। इस डायरेक्शन में जा रहे हैं तो यहाँ पे कहीं पे नेगेटिव चार्जेस है, ठीक है। तो अभी देखो यहाँ पे एक पॉजिटिव चार्ज रखा, तो इस पॉजिटिव चार्ज की डायरेक्शन कौन सी होंगी, यानी इस चार्ज के ऊपर जो फोर्स लगेंगे तो ये मूव किस डायरेक्शन में होंगे, इस डायरेक्शन में। क्यों? क्योंकि इस साइड में पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव इसको रिपेल करेंगे, है कि नहीं। अगर नेगेटिव चार्ज होंगे तो इसको ये चार्ज खींचेंगे इस डायरेक्शन में, तो बेसिकली इस डायरेक्शन में इसके ऊपर फोर्स लगेंगे, ठीक है। फोर्स की वैल्यू निकालने के लिए ये फॉर्मूला है, फाइन। तो अभी देखो अगर एक मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है, तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन ये है, मान लो बी से डिनोट किया हमने, है ना। तो मैग्नेटिक फील्ड पे एक चार्ज रखा, ठीक है, तो इस चार्ज के ऊपर फोर्स लगेंगे, ठीक है। तो फोर्स की फॉर्मूला कौन सी है, F is equal to Q into V cross B, ठीक है। तो इस तरह से नहीं लिखना ये क्रॉस, ठीक है, क्योंकि फैक्टर की केस में हम लोग जब इनटू यूज करते हैं that shows it is cross product, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग कुछ नहीं लिखेंगे, डॉट क्रॉस ऐसे भी नहीं लिखना, ठीक है। ये लिखोगे तो it will become dot product, ठीक है। तो कुछ नहीं लिखना, Q into V cross भी लिख दो, आराम से हो जाएंगे, ठीक है। तो इस F की डायरेक्शन होंगे एक, है कि नहीं। अभी देखो ये चार्ज अगर रेस्ट पे होंगे, ठीक है, अगर मूव नहीं कर रहे तो उस केस में इसके पास वेलोसिटी कितना होंगे, जीरो होंगे। तो यहाँ पे v की जगह पे अगर जीरो लिखोगे तो फोर्स कितना होंगे, फोर्स होंगे जीरो, ठीक है। तो बेसिकली चार्ज अगर मैग्नेटिक फील्ड में है और वो रेस्ट पे है तो उसके ऊपर फोर्स कितना होंगे, जीरो होंगे, फोर्स नहीं लगेंगे। और यहाँ पे चार्ज रेस्ट पे हो या मोशन में हो कोई दिक्कत नहीं, तो इसके ऊपर फोर्स लगेंगे ही लगेंगे, क्योंकि फॉर्मूला में क्या है, सिर्फ Q इंटू ई है, ठीक है। तो यहाँ पे फोर्स के लिए हमें क्या क्या चाहिए, charge, velocity and magnetic field, ठीक है। तो बेसिकली अगर ये चार्ज लेट्स से मोशन में है, ठीक है, और इसकी जो डायरेक्शन होंगे उसकी डायरेक्शन हम लोग मान लेते हैं ये है, ठीक है। तो ये इस इसकी जो वेलोसिटी की डायरेक्शन है दिस वन, फाइन।
तो बेसिकली ये चार्ज मोशन में है तो वो उसकी वेलोसिटी की कुछ वैल्यू होंगे, तो उस केस में फोर्स की वैल्यू कितना होंगे, Q इंटू वी बी, ठीक है, V क्रॉस B ऐसे लिख सकते हो, यही है फॉर्मूला। फाइन। तो इस फोर्स की डायरेक्शन को निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, V और B के बीच में जो एंगल है, मतलब इस तरह से आप इमेजिन करो, दिस इज B, ठीक है, और V की डायरेक्शन ये है, तो वहाँ पे फोर्स की डायरेक्शन निकालने के लिए हम लोग right hand thumb rule use करेंगे, ठीक है। तो ये जो V है, है ना, तो V इस तरह से है, V से हम लोग कर्ल करेंगे B तक, ठीक है। तो उस केस में थंब की डायरेक्शन कौन सी होंगे, इनटू द बोर्ड, ठीक है, इनटू द बोर्ड होंगे। तो यहाँ पे आप अगर समझ में नहीं आ रहे तो इस V की डायरेक्शन को ऐसे एक्सटेंड कर दो, ठीक है। फिर यहाँ पे V क्रॉस B ना, V से हम लोगों को B तक जाना है ऐसे, तो इनटू द बोर्ड ये थंब जा रहे हैं, बिकॉज ऑफ दैट फोर्स की डायरेक्शन इनटू द बोर्ड होंगे। उसको समझाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, क्रॉस प्रोडक्ट यूज, क्रॉस यूज करेंगे, ये सिंबल है, ठीक है, क्रॉस मतलब इनटू द बोर्ड, ठीक है। तो फोर्स की डायरेक्शन बोर्ड की तरफ है, इनटू द बोर्ड है। फाइन। अभी देखो इस सिनेरियो में हमने क्या पाया, दोनों को सेपरेटली देखा कि इलेक्ट्रिक फील्ड के केस में इतना सा फोर्स, मैग्नेटिक फील्ड होंगे तो उस चार्ज के ऊपर इतना सा फोर्स लगेंगे। अगर दोनों फील्ड्स को, इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड्स को एक साथ रख दिया जाए, ठीक है, तो इन ए सेंस अगर एक charge both electric and magnetic field पे है तो उस केस में हम लोग क्या लिखेंगे, उसके ऊपर जो फोर्स लगेंगे total force that will be equal to जो इलेक्ट्रिक, इसको हम नाम देते हैं एफ ई, ये है इलेक्ट्रिक फोर्स, और इसको हम नाम देते हैं एफ बी, मैग्नेटिक फोर्स, ठीक है। तो electric force plus magnetic force ऐसे लिख देंगे, ठीक है। तो total force F is equal to ये होंगे, ठीक है। तो फिर हम लोग क्या लिखेंगे, यहाँ पे एफ ई की जगह पे क्यू ई लिखेंगे, ठीक है, प्लस एफ बी की जगह पे क्यू वी क्रॉस बी लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्यू को कॉमन ले सकते हो, now you can write E plus V cross B, ठीक है। तो ये है टोटल फोर्स और इसी को हम लोग क्या कहेंगे, Lorentz force, ठीक है। इजी है कि नहीं बोलो, यस। तो ये जो सिनेरियो है Lorentz force की, यहाँ पे हमने क्या पाया, एक ही चार्ज को दोनों एट द सेम टाइम दोनों electric field and magnetic field में रखा, ठीक है। तो उस केस में हमें टोटल फोर्स इतना सा मिलेंगे, ठीक है। तो आप लोग इस तरह से देखना चीज़ों को, एकदम स्टेप वाइज देखना बेसिक से, है ना। तो प्लेलिस्ट में आपको हर एक डिराइवेशन मिल जाएंगे, टॉपिक वाइज क्वेश्चन भी मैंने सॉल्व करके रखा, ठीक है। तो आप लोग वहाँ पे चेक कर लेना, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दे दूंगा, है ना। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आया तो क्या करना, लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब भी करना, ठीक है। Thank you.